नमश्कार दोस्तों और मेडिय अपडेट्स चैनल में आप सब कर स्वागत है दोस्तों आज आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताएंगे जिसे आप अगर सुबह एक गिलास पाणी में डाल कर पीते हैं तो आपकी हडियां मजबूत होंगी और मधुमें और कॉलेस्टर से कारा मिलेगा और वह चीज है दोस्तों शिलाजीत शिलाजीत शरीरिक शक्ति को बढ़ाता है इसके सेमर से बुड़े इंसान वे बीस वर्ष के जवान की तरह ताकत आ जाती है शिलाजीत के फाइदा को जानने से पहले आपको यह जानने जरूरी है कि आगर शिलाजीत क्या होता है शिलाजीत का स्वाद में कसैला गरम और ज्यादा कड़वा होता है इस में से गोम मुत्र की तरह गंदाती है तो दोस्तों आए जानते हैं शिलाजीत के फाइदे शिलाजीत का सेवन सुब एक गिलास पानी में मक्का का दाने या एक चुटकी के ब्राबर गोल कर पी करना चाहिए शीला जीत का सेवन करने से तनाव को पैदा करने वाले हार्मोन संतुलत हो जाते हैं जिससे इनसान को टेंशन की समस्या नहीं होती यह तुरन तुर्जा देता है इसमें अधिक इसे मजूद विटामीन और प्रोटीन की वज़े से शीर में और जा बढ़ जाती ह शीला जीत खानसी हड़ियों की मुखे विमारियां गैसे जोड़ों का दर्द और गठिया की समस्या दूर होने के साथ ही हड़िया मज भूत होती हैं बिलड प्रेशर को समाने के जा सकते हैं शीला जीत के इस्तिवाल करने से यह श्रीर में खून की नसाओं को साफ करके रक शीला जीत मधू में ग्रसित लोगों के लिए बहुत ही फायदमन ओषदी हैं एक चमच त्रिफला चूरन और एक चमच शहाद को दो रति शीला जीत से खाने से मधू में ठीक हो जाता हैं रोज एक चमच मक्वन के साथ शीला जीत का सेवन करने से दिमाग की ख्षमता बढ यह दिमाग को भी तेज करता है। दिल की सिहत के लिए बहुत यच्छी हो श्रदी है श्रढते श्रथी Я उच्रक्ट चाप की समस्च से भी आपको निजाद देलता है। यह गठिया यह सुजरण के समस्च हो रही हो तो मिया श्र best करें, आपको रहत मिलेगी। जब पाचन तंतर कमजोर हो जाता है तब इंसान के शिरी को कर बिमारी आने लगती है शिलाजीत खान से पाचन तंतर मिजबूत और स्वस्त बनता है दोस्तों किडनी के समस्या को भी ठीक करता है शिलाजीत क्योंकि शिलाजीत श्रीर में बलड सलगुलेशन को ठीक रखता है दिमाग की कमजोरी को दूर करने के लिए शिलाजी का सेवन करें दूद और शेहद के साथ शिलाजी को सुबह सूरिय उगने से पहले सेवन करना चाहिए श्रीर की कमजोरी, दूर करना और बिमार से लडने में रोग परती रूदा क्षमता को बढ़ाना श्रीलाजी के सेवन से होता है दूद के साथ सुबह श्राम श्रीलाजीत को खाने से निसान बिमार नहीं पड़ता है और दोस्तो इसमें साफधानी ये हैं कि इसको एक मक्य के दाने के पराबर ही आपने सेवन करना है अधिक शिलाजीत खान से अलर्जी हो सकती है गरभ वस्ता में शिलाजीत नहीं खाना चाहिए शिलाजीत के अधिक सेवन से बचना चाहिए तो दोस्तो ये थे शिलाजीत के फ नामस्कार!